हेलो एवरीवन। सो हमारी ये Photography Educators की सीरीज़ जो हम लोग आज YouTube पे लेके आए हैं उसमें आपका स्वागत है। तो पहले और दूसरे सीरीज़ के videos में आपने ये देखा होगा कि Photography का मतलब क्या है, cinematography का क्या मतलब है। पर जैसे कि मैंने कहा कि Photography और cinematography काफ़ी हद तक कनेक्टेड है और उसका सबसे बड़ा और सबसे मेन जो पॉइंट है वो है लाइट। जितने भी कैमराज मार्केट में आते हैं, जितने भी कंपनियां जो भी चीज़ निकालती है वो लाइट के इर्द गिर्द होती है। अभी जब भी आप कोई लाइट ऑब्जर्वेशन करते हो, कुछ भी देखते हो जिसके ऊपर अच्छी लाइट आती है, पैटर्न आती है, तब जो है आप उस लाइट ऑब्जर्वेशन को कैप्चर करने की ट्राई करते हो और कैप्चर करते वक्त आपको जो है अपने कैमरा में, चाहे फ़ोन कैमरा हो, चाहे डीएसएलआर या मिररलेस कैमरा हो, वो जो कैमरा है उसमें सेट करना होता है ऐसा सेटिंग ताकि आपका कोई भी फ़ोटो ज़्यादा ब्राइट या ज़्यादा डार्क ना दिखे। इतना तो आप समझते हो। जब भी कोई फ़ोटो देखते हो, क्या आपको डार्क फ़ोटो पसंद आते हैं, ब्राइट फ़ोटो पसंद आते हैं? नहीं, आपको तो ऐसा ही फ़ोटो पसंद आएगा जो ज़्यादा ब्राइट ना हो और ज़्यादा डार्क ना हो। और ये जो टर्म है ना कि ब्राइट, डार्क, ये सारी चीज़ें, एक्चुअली फोटोग्राफर सिनेमेटोग्राफर को ये चीज़ ऐसे नहीं बोलनी चाहिए। हम बोलते हैं Exposure. आपके कैमरा के अंदर आपको सेट करना है राइट Exposure. Exposure ये शब्द का मतलब है कि आप जो है कोई भी फोटो जब खींचते हो उसके अंदर कितनी ब्राइटनेस और डार्कनेस है वो Exposure होता है। Exposure अगर आपको आपके कैमरा के अंदर सेट करना है तो उसके तीन पैरामीटर्स होते हैं। मतलब कैमरा के जो सेटिंग है उसका सबसे पहला setting aperture, second setting shutter speed, third setting ISO। ये जो तीन पैरामीटर्स है ये सारे के सारे Exposure डिसाइड करने के लिए है। मतलब आपका फोटो डार्क होगा कि ब्राइट। देखिए, आपने लाइट ऑब्जर्व की पर उसको कैप्चर भी तो करनी है, तो वो कैप्चर करने का जो प्रोसेस है उसमें ऐसा ना हो कि आपने जो देखा, आपने तो नॉर्मल ही देखा, पर अभी कैप्चर करने के बाद वो बहुत ब्राइट दिख रहा है या तो बहुत डार्क दिख रहा है। प्रॉपरली तो वो दिखना चाहिए ना जो आपकी आंखों से देख रहे हो आप। तो प्रॉपर दिखने के लिए आपका Camera Settings तीन पैरामीटर्स पे होते हैं, एपर्चर, शटर, आईएसओ।
अच्छा, कोई बोलेगा लाइट का कलर ऐसा था, इसका कलर वैसा था। कलर का और Exposure का कोई कनेक्शन नहीं है, तो कलर की बात हम बाद में ही करेंगे। अगर आपको डार्क या ब्राइट Photo है तो फिर आपको आपके कैमरा के अंदर एपर्चर, शटर और आईएसओ को सेट करना होता है। अभी जब हम लोग बात करिए ये तीन पैरामीटर्स की, तो जैसे कि आपको मैं बताऊं कि ये तीनों को जब एक साथ आप यूज करते हो तब बनता है Exposure Triangle. Triangle में ये तीनों चीजें कनेक्टेड है। शटर, एपर्चर, आईएसओ साथ में मिलके Exposure Triangle बनते हैं। अगर आप शटर सेट करोगे तो आपको एपर्चर भी सेट करना पड़ेगा और आईएसओ भी सेट करना पड़ेगा। तीनों की जो है साथ में नैया चलती है। ऐसा नहीं है कि मैं एक को भूल जाऊं बाकी दो को सेट करूं तीसरा तो हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। तीनों का पूरा कंप्लीट नॉलेज आपके पास होना चाहिए। कैसे पता चलेगा कि कोई Photo ब्राइट है या डार्क? अच्छा, जो आप एक Photo देखते हो वो तीन हिस्सों में डिवाइडेड होता है। अगर आप एक पोर्ट्रेट देखते हो तो पोर्ट्रेट के अंदर एक होता है हाईलाइट, दूसरा होता है Shadows और तीसरा होता है Midtones. जब भी हम कोई Photo देखते हैं और हमें लगे अरे यार ये Photo का ना ये जो एरिया है ना बहुत डार्क है और वो जो एरिया है ना वो बहुत ब्राइट है, तो आपके Photo के अंदर जो भी एरिया ज़्यादा exposed है, मतलब जो है ज़्यादा ब्राइट है, उसको हम कहते हैं Highlights. और जो एरिया काफ़ी डार्क है, काला है, मतलब डार्क साइड जा रहा है, उसको हम लोग कहते हैं Shadows. और जो बीच के है, जो हाईलाइटेड भी नहीं है और शैडो एरिया भी नहीं है, उन सभी को कहा जाता है Midtones. ये Midtones अलग अलग Exposure के होते हैं, मतलब अलग अलग ब्राइटनेस डार्कनेस के होते हैं। जब आप Highlights, Shadows और Midtones ये तीनों को सही ढंग से जो आपने सोचा, जो आपने देखा, उस हिसाब से जो आपने लाइट ऑब्जर्वेशन की, उस हिसाब से जब आप Photography करते हो तब जो है आप करेक्ट Exposure सेट करते हो। तो Camera Settings तो तीन है, पर उसके सामने ये तीन चीज़ें हैं जो आप ऑब्जर्व करते हो। जब भी आपका Photo ज़्यादा ब्राइट होता है तो हम क्या कहते हैं, अरे Photo ब्राइट हो गया है, ब्लास्ट हो गया है, ज़्यादा जल गया है। नहीं, हम उसे कहते हैं Over Exposed. और कभी अगर आपको लगे कि आपका Photo बहुत डार्क है, काला है, बहुत ज़्यादा लाइट नहीं आया है, उसको कहा जाता है Under Exposed. पर क्या हमें Over Exposed और Under Exposed Photo खींचना है? नहीं, हमें चाहिए कि हमारा Photo जो है प्रॉपरली exposed हो।
अभी पता कैसे चलेगा कि ये ओवर exposed है, ये अंडर exposed है या परफेक्टली exposed है? आप बोलोगे यार क्या है, देख के पता चल जाएगा कि ये कौन सा exposed है। नहीं, जब भी आप कोई फ़ोटो देखते हो उसका देखने का तरीका भी होता है। जब आप एक फ़ोटो देखते हो और फ़ोटो के अंदर जो एरिया में ज़्यादा ब्राइटनेस होती है पर वो एरिया जो है अभी उसकी डिटेल्स छोड़ चुका है, ये कहा जाता है ओवर exposed. मतलब हाईलाइटेड जो एरिया है उसके अंदर जब आप देखते हो तो वो जो एरिया सफ़ेद हो जाता है। जब वो सफ़ेद हो जाता है मतलब वो एरिया में ना ही तो ज़्यादा ब्राइटनेस है ना ही तो कुछ है, वो पूरा का पूरा जल चुका है, वहाँ पे कोई भी डिटेल्स नहीं है। आप चाहो उतना उसको एडिटिंग कर लो पर वहाँ पे जो है डिटेल्स नहीं आएंगी। तो वो जो एरिया है वो अगर ज़्यादा बढ़ गया तो काफ़ी लोग बोलते हैं ये चौकी हो गया है। चौकी वोकी ये सारे शब्द नहीं होते हैं, उसे कहा जाता है ओवर exposed. वो जो पार्ट है वो जल चुका है, ओवर एक्सपोज कहा जाता है। और अगर जब आप कोई शॉट देखते हो जिसमें जो शैडो एरिया है या फिर जो भी एरिया है उसमें काला हो चुका है, एकदम ब्लैक हो चुका है, वो ब्लैक होने की वजह से वहां पर भी कोई डिटेल्स नहीं है, आपको कुछ पता नहीं चल रहा है कि वहां पे क्या था, पूरा मर चुका है। अगर आप जूम इन करो तो वो पूरा का पूरा डार्क हो चुका है, तो वो भी जो है अंडर एक्सपोज हो चुका है। तो हाईलाइट और Shadows में कितनी लाइट कम और ज़्यादा है वो आपको समझनी है, और कितना जगह जो है ओवर एक्सपोज हुआ है, थोड़ा सा हुआ है, ज़्यादा हुआ है, ये आपको देखना है। आपको समझना ज़रूरी है कि आपके फ़ोटो या वीडियो के अंदर जो है कोई भी प्रकार का जो है डिटेल लॉस नहीं होना चाहिए। डिटेल लॉस दो प्रकार से होते हैं, या तो वो पूरा वाइट पैच आ चुका है या तो पूरा ब्लैक पैच आ चुका है। कोई भी जगह पे जहाँ पे आप जो है कितना भी कलर करेक्शन कर लो, कितनी भी एडिटिंग कर लो, पर अब जो है उस जगह पे वहाँ पे कुछ है ही नहीं, वहाँ पे कोई जो है कलर या कुछ रिकॉर्ड ही नहीं हुआ है, वो एरिया में आप कुछ भी एडिटिंग कर लो वो डार्क या ब्राइट ही रहेगा। वो जो फोटो है वो Perfect Exposure नहीं है। जब कोई फ़ोटो Perfect Exposure होता है तब जो है आप उसके अंदर एडिट कर सकते हो, Highlights को कम ज़्यादा कर सकते हो, Midtones को बढ़ा सकते हो, Shadows में डिटेल्स डाल सकते हो, क्योंकि वहाँ पे जो है ब्राइटनेस और डार्कनेस ऊपर नीचे है, पर उसके अंदर जो आपको डिटेल्स है वो तो है ना, ऑलरेडी डिटेल्स है, डिटेल्स लॉस नहीं हुई है। तो ये सारी चीज़ें आपको समझनी ज़रूरी है कि डिटेल लॉस नहीं होनी चाहिए और Perfect Exposure किसे कहा जाता है, एंड ये Perfect Exposure कैप्चर करने के लिए शटर, एपर्चर और आईएसओ की ज़रूरत है, जो आपका होता है Exposure Triangle. एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है सारे लोगों के लिए, फोटोग्राफर्स और सिनेमाटोग्राफर्स के लिए। हम जो है लेके आए हैं पंद्रह दिन का ऑफलाइन कोर्स। ये जो कोर्स है मुंबई में, इंडिया में होने वाला है और आप यहाँ पर पंद्रह दिन रोज़ के तीन घंटे हमारे पास से जो है सीखने वाले हो। इसकी जो फ़ीस है, इसकी जो डिटेल्स है, सब कुछ मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। आप चाहो तो हमारी वेबसाइट के ऊपर या कॉन्टैक्ट डिटेल्स के ऊपर जो है इंक्वायर कर सकते हो। आने वाले थर्सडे में हम लोग ये देखेंगे कि आप जो है कैसे ये तीनों Camera Settings परफेक्टली अपने कैमरा में कर सकते हो और अच्छे से Photography और Cinematography कर सकते हो। तो चलिए नेक्स्ट थर्सडे को मिलते हैं। अभी के लिए thank you so much, see you soon.